जंगल में कालू कौवा और गोरी कौवी चिकन बर्गर बेचा करते थे। उनके बर्गर तो बिक जाते थे, मगर उन्हें मुनाफा बहुत थोड़ा होता था। उनके पास ही चिड़िया सब्जी बेचा करती थी, जिसने अपना पक्का घर भी बना लिया था और वो कौवों से ज़्यादा अमीर थी। कालू जी, मैं तो थक गई हूँ बर्गर बना बना कर। ना जाने हमारे हालात कब बदलेंगे। जो कमाते हैं वो खर्चा हो जाता है।
क्या करें गोरी, महंगाई बहुत ज्यादा हो गई है। चिकन को ही देख लो, पूरे दस रुपए किलो हो गया है चिकन।
कालू जी, बड़ा खर्चा चिकन का ही होता है। अगर किसी तरह चिकन फ्री मिल जाए तो हमारे बिजनेस में बचत ही बचत है।
ऐसा कैसे हो सकता है कि चिकन फ्री में मिल जाए?
कालू जी, मेरे पास एक उपाय है। गोरी बात कर ही रही थी कि वहाँ तोता आ जाता है। एक बर्गर दो कालू, मिर्ची थोड़ी ज्यादा डालना। फिर कालू कौवा तोते को एक बर्गर दे देता है, जिसे लेकर तोता चला जाता है। चल कालू, घर चलें। घर जाकर मैं तुम्हें अपना उपाय बताऊंगी, जिससे हमें बचत ही बचत होगी। फिर कालू कौवा और गोरी कौवी अपने घर को चले जाते हैं। रात हो जाती है। गोरी और कालू बैठे हुए थे। जब गोरी कालू से कहती है, कालू जी, नदी में मेंढक बहुत है।
तो फिर मैं क्या करूं?
मेरी बात तो सुनो, क्यों ना हम चिकन की जगह मेंढक डाल दिया करें बर्गर में, किसी को क्या पता चलेगा।
गोरी, अगर किसी को पता चल गया तो बहुत पिटाई होगी।
किसी को क्या पता चलेगा, मैं नदी से मेंढक पकड़कर ले आया करूंगी और फिर घर बैठकर हम उनका कीमा बना लिया करेंगे।
गोरी, अगर ऐसे हो जाए तो फिर बचत ही बचत होगी।
मैं अभी जाती हूँ, रात है, कोई देख भी नहीं रहा, और मैं नदी से दो चार बड़े बड़े मेंढक पकड़ कर लाती हूँ। फिर गोरी घर से निकल जाती है। वो नदी पर जाकर बैठ जाती है। थोड़ी ही दूर गोरी को दो बड़े बड़े मेंढक दिख जाते हैं, जिन्हें गोरी बहुत आसानी से पकड़ लेती है। अब खाएंगे पक्षी चिकन बर्गर की जगह मेंढक बर्गर और हमें होगा दुगना मुनाफा।
गोरी घर चली जाती है। दूसरे रोज गोरी और कालू मेंढक वाले बर्गर बनाकर बेचना शुरू कर देते हैं। कालू जी, किसी को क्या पता चलेगा? देखने में तो पता ही नहीं चल रहा कि ये मेंढक बर्गर हैं या चिकन बर्गर।
अब हम जल्दी ही बड़ा घर बना लेंगे।
कबूतर भी उड़ते उड़ते वहाँ आता है।
कालू, एक बर्गर मेरी पत्नी के लिए पैक कर दो और एक मुझे दो, मैं यहीं खाऊंगा।
फिर गोरी कबूतर को एक मेंढक बर्गर प्लेट में रख कर देती है, जिसे कबूतर मजे मजे से खाना शुरू करता है।
आज बर्गर का स्वाद थोड़ा सा अलग लग रहा है।
क्या हुआ? अच्छा नहीं है बर्गर?
अच्छा तो है, बस ठीक है।
फिर कबूतर अपनी पत्नी के लिए बर्गर लेकर चला जाता है। गोरी और कालू शाम तक काम करते हैं। कालू, पैसे तो गिनो, कितने हो गए हैं?
गोरी, जितने भी हैं सारा मुनाफा ही है। अब कौन सा हमें चिकन लेने की चिंता है।
शाम तक काम करने के बाद गोरी और कालू घर वापस चले जाते हैं। कालू जी, मैं नदी पर जा रही हूँ, मैं मेंढक पकड़कर ले आती हूँ और तुम मेरे आने तक भोजन तैयार करो।
गोरी, ये थोड़े से चावल लेती जाओ, ये चावल नदी में गिरा देना, मेंढक चावल खाकर मोटे ताजा हो जाएंगे।
फिर गोरी कौवी चावल लेकर नदी पर चली जाती है। गोरी नदी में चावल गिरा रही थी कि कबूतर उसे देख लेता है। वो गोरी के पास आता है।
गोरी, नदी में चावल क्यों गिरा रही हो?
कबूतर, आजकल धंधा अच्छा चल रहा है, इसलिए मैं नदी के जीव जंतुओं को भोजन देने आई थी। कबूतर हैरान हो जाता है कि गोरी इतना अच्छा काम कैसे कर सकती है। फिर कबूतर वहाँ एक पेड़ के पीछे छुप जाता है। गोरी तीन बड़े मेंढक पकड़ती है और घर के लिए उड़ती है।
ये मेंढक क्या करेगी गोरी?
कबूतर भी गोरी के पीछे पीछे उड़ता है। वो जाकर खिड़की में बैठ जाता है।
गोरी, मैं मेंढक का कीमा अभी बना लेता हूँ। सुबह सुबह मुझे काम करने में बहुत दिक्कत होती है।
कालू जी, मुझे बहुत नींद आ रही है, तुम बाकी का काम करो और मैं सो रही हूँ।
गोरी, चिकन बर्गर और मेंढक बर्गर में फर्क का पता भी नहीं चला पक्षियों को।
कबूतर सब सुन रहा था।
शीशी गंदे कौवे, उन्होंने मुझे भी कल मेंढक बर्गर ही खिलाया होगा। इन्हें मैं कल देखता हूँ।
फिर दूसरे रोज जब कालू और गोरी दुकान लगा लेते हैं तो चिड़िया, कबूतर, तोता और चील उनके पास आते हैं। कबूतर फूड इंस्पेक्टर को भी साथ लेकर आता है।
हम सब आज बर्गर खाने आए हैं, जल्दी जल्दी सबके लिए बर्गर बनाओ।
कालू जी, मुझे तो कुछ दाल में काला काला लग रहा है, ये सारे पक्षी एक साथ कैसे?
अब पहले तुम दोनों एक एक बर्गर खाओ, हम बाद में खाएंगे।
नहीं नहीं, मुझे तो भूख नहीं है।
भूख नहीं है जा तुम मेंढक बर्गर खाना नहीं चाहती हो।
ऐसे कहते हुए सब पक्षी मिलकर गोरी और कालू की पिटाई करते हैं और फूड इंस्पेक्टर उन्हें पकड़कर ले जाता है। कौवों को उनके बुरे काम की सजा मिल जाती है। हर रोज की तरह चिड़िया का बेटा कुकू अपने घर से स्कूल के लिए निकलता है। वो जाते हुए जग्गू कौवे को भी साथ लेकर जाया करता था, जो उसके साथ ही पढ़ता था। जग्गू, चलें, क्या आप तैयार हो गए हो?
मेरी कैसी तैयारी, बस बैग उठाना है और मैं तैयार।
क्या आपने आज फिर नहीं नहाया और दांत भी साफ नहीं किए होंगे?
छोड़ो यार, मुझे नहाने से बहुत डर लगता है और मेरे दांत कौन देखेगा।
फिर वो दोनों दोस्त अपने स्कूल जाते हैं। रास्ते में कुकू एक सुर्ख गुलाब का फूल देखता है। जग्गू, चलो थोड़ी देर उस लाल गुलाब से बात करते हैं। हेलो दोस्त, मेरा नाम कुकू है और आपका क्या नाम है? मेरा नाम रोज है। मैंने आपको आज ही देखा, मुझसे रहा नहीं गया और मैं आपसे मिलने चला आया। मैं आज ही खिला हूँ। मैं इसी रास्ते पर रोज स्कूल जाता हूँ। क्या आप मुझसे दोस्ती करोगे? आप बहुत अच्छे हो और बहुत सुंदर लग रहे हो। आपसे ज़्यादा नहीं, इस धूप में आपका सुर्ख रंग बहुत शानदार लग रहा है।
मैं जग्गू हूँ, मैं कुकू का दोस्त हूँ।
जैसे ही जग्गू बोलता है, रोज का तो दम घुटने लगता है। वो अपना मुंह दूसरी तरफ कर लेता है।
दोस्त, क्या हुआ? क्या आप मुझसे दोस्ती नहीं करोगे?
नहीं, चुप कर जाओ, आप गंदे हो, आपके मुंह से गंदी बू आ रही है और आपकी चोंच भी बहुत गंदी है। जग्गू, अगर ऐसे गंदे रहोगे तो कोई भी आपसे दोस्ती नहीं करेगा।
अपना मुंह बंद करो, तुम्हें नया दोस्त मिल गया है ना, इसलिए तुम मुझे ऐसा कह रहे हो।
ऐसा कहते हुए जग्गू वहाँ से चला जाता है।
कुकू, सॉरी, आपका दोस्त मेरी वजह से नाराज हो गया, मगर मैं सच कह रहा हूँ, जब वो बोला तो मेरा दम घुटने लगा था। दोस्त, मुझे सब पता है, अभी रास्ते में उससे मैं यही बात कर रहा था, मगर वो मेरी मानता ही कब है। अब मैं जाता हूँ, कल मिलेंगे, बाय बाय दोस्त।
और कुकू भी जग्गू के पीछे अपने स्कूल चला जाता है। पहले तो जग्गू कुकू के साथ बैठता था, मगर आज कुकू से गुस्से होने के कारण जग्गू किकी के पास बैठ जाता है।
जग्गू, यहाँ आ जाओ मेरे पास, मैं आपका दोस्त हूँ। नहीं, आज से मैं किकी के साथ बैठा करूँगा। मर गया मैं तो, मर गया रे। जग्गू, तुम्हारे मुंह से बहुत गंदी बू आ रही है, प्लीज आप कुकू के पास ही चले जाओ।
क्या बात चल रही है?
टीचर, जग्गू से कहें कि अपने दोस्त कुकू के पास ही जाकर बैठे, मुझे इसके मुंह से बहुत गंदी बू आ रही है।
जग्गू, क्या आप दांत साफ नहीं करते हो? क्या आज ब्रश किया है आपने?
सर, हमें तो लगता है इसने पूरी जिंदगी में कभी ब्रश नहीं किया होगा। चुप करके बैठ जा, तू बड़ा आया मोटू कहीं का।
जग्गू, चलो बेटा, आप जाकर कुक्कू के पास ही बैठ जाओ। फिर जग्गू कुकू के पास जाकर बैठ जाता है। कुकू, क्या आपको जग्गू के मुंह से बू नहीं आती?
सर, आती है, मगर मैं अपने दोस्त को सबके सामने शर्मिंदा नहीं करना चाहता था। मैं इसे रोज कहता हूँ कि नहाकर ब्रश करके स्कूल आया करो, मगर जग्गू मेरी बात नहीं मानता।
जग्गू बेटा, जो बच्चे ब्रश नहीं करते और साफ सुथरे होकर स्कूल नहीं आते, वो सबके लिए मजाक बन जाते हैं। कोई उनसे दोस्ती नहीं करता, कोई उन्हें पास नहीं बैठाता अपने।
मैं फिर कभी स्कूल नहीं आऊँगा।
ऐसा कहते हुए जग्गू क्लास से चला जाता है।
टीचर, मैं इसे मनाता हूँ, कहीं जग्गू दूर ना चला जाए।
फिर कुकू जग्गू के पीछे जाता है।
क्यों उदास होकर बैठ गए हो दोस्त? दूसरों से मिलना जुलना सीखो। रोज ने ठीक ही तो कहा था, चलो चलो मेरे साथ, कल रोज से भी मिलने जाना है। अगर मैं हर रोज ब्रश करूं और नहाकर स्कूल आऊं तो क्या सब मुझसे दोस्ती करेंगे? क्यों नहीं, अगर आप अपने दांत साफ करेंगे और साफ रहेंगे तो सब आपको पसंद करेंगे।
फिर उस दिन जग्गू घर जाकर साबुन से नहाता है। वो अच्छे से अपने दांत साफ करता है और अपनी चोंच गर्म पानी से साफ करता है।
मम्मा, मेरा स्कूल का यूनिफॉर्म धो दिया था।
जग्गू बेटा, मैं तो हर रोज आपका यूनिफॉर्म तैयार रखती हूँ, मगर आप तीन तीन दिन यूनिफॉर्म चेंज ही नहीं करते हो।
मम्मा, मैं कल से अच्छा बच्चा बन जाऊंगा, मैं हमेशा साफ रहूंगा।
फिर दूसरे दिन जब कुकू और जग्गू स्कूल जाते हैं तो रास्ते में कुकू जग्गू से कहता है,
चलो रोज से मिलने जाते हैं। रोज देखो तो आज मेरा दोस्त कैसा लग रहा है। क्या ये वही कल वाला कौवा है? हाँ, मगर आज मेरा दोस्त साबुन से नहा कर आया है। और मैंने आज अपने दांत भी साफ किए हैं। आज तो आप मुझसे भी ज़्यादा सुंदर लग रहे हो। क्या आप मुझसे दोस्ती करोगे? मेरा दोस्त बहुत सुंदर है। हाँ, मगर रोज से दोस्ती तो करना ही पड़ेगी।
फिर वो सब हंसने लग जाते हैं। उस दिन के बाद जग्गू हमेशा साफ सुथरा रहता है।